नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है कोरोना वाइरस का विक्राल सवरूप दिनों दिन बढ़ता जा रहा है और ऐसे में सब के जहन में एक ही ख्याल आता है कि आखिर इस से छुटकारा कब मिलेगा इस सिल्सिले में चीन के कोरोना वाइरस एक्सपर्ट ने दावा किया है जिससे लोगों को थोड़ी रहत मिल सकती है दरसल चीनी डॉक्टर के मताबिक अगले चार हफ्तों में कोरोना की रफ्तार धीमी पड़ जाएगी इसके नए पुष्ट मामलों की संख्या घड़ है डॉक्टर जॉंग कोरोना वाइरस को लेकर चीन की सरकार की और से तनात मुख्य टीम के परमुख है तिरासी वर्षिय डॉक्टर जॉंग के मताबिक चीन में कोरोना वाइरस का दूसरा हमला नहीं होगा क्योंकि मोनीटरिंग सिस्टम को बहुत ज़्यादा मजबूत कर दिया गया है और होने ये बाते एक स्थान ये चैनल में दिये इंटर्व्यू में कही ताजा तरीन खबरों के लिए फाइटर न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज अपडेट होते ही आपके फोन की घंटी बच जाए